तो दोस्तों स्वागत है आपका the people medical channel पर। देखिए इस वीडियो में जानेंगे एजी सौ एम जी सिरप के बारे में, जानेंगे कि भाई ये कब दी जाती है, कौन सी प्रॉब्लम में काम आती है, कितने बड़े बच्चे को दे सकते हैं, कितने दिन तक चलती है, इस पे सावधानी क्या बरते, कहाँ पर नहीं दी देनी चाहिए, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, डोज कितनी होती है। तो संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो पूरा देखिएगा। देखिए ये छोटे बच्चों में चलती है, बच्चा तीन मंथ का है, पाँच मंथ का है, एक साल का है, दो साल का है, वहाँ दी जाती है। छोटा बेबी है, बच्चा है, चाइल्ड है, चिल्ड्रन है, वहाँ दी जाती है। डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं बच्चों के चाइल्ड स्पेशलिस्ट। तो सेल्फ यूज मत कीजिएगा, बच्चे को अपने हिसाब से कभी मत दीजिएगा। इसमें दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, जितना डोज और ड्यूरेशन, यानी जितना दिन का ट्रीटमेंट दिया है, जितना डोज दिया है, अपने बच्चे को डॉक्टर के हिसाब से ही दीजिएगा, क्योंकि अलग अलग बॉडी के हिसाब से दी जाती है, अलग अलग प्रॉब्लम के हिसाब से ही दी जाती है। ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन जब बच्चे को हो जाता है, जिसके कारण कई प्रॉब्लम होती है, उसके अंदर ये चलती है। तो अलग अलग कंडीशन में किसी में तीन दिन चलती है, किसी में पाँच दिन चलती है, किसी में सात दिन चल सकती है। तो अलग अलग कंडीशन में अलग अलग चलती है। पूरा ट्रीटमेंट देना जरूरी होता है, क्योंकि जो इन्फेक्शन होता है वो वापस हो सकता है, इसलिए ट्रीटमेंट को पूरा दीजिए। देखिए इसके प्राइस की बात करूँ तो पचास रुपये के आसपास मिलती है। ये सिप्ला कंपनी द्वारा बनाई जाती है, एक जानी मानी अच्छी कंपनी है, ट्रस्टेड कंपनी है, प्रोडक्ट अच्छे बनाती है, बच्चे के साइड इफेक्ट इसकी कमी होते हैं, तो दवाई की दुकान पर मिल जाएगी आपको। दोस्तों ये दो सौ एम जी में भी आती है और सौ एम जी में भी आती है। जो एम जी डॉक्टर ने दी है उसी एम जी में आपको देनी है बच्चे को। अब बात करते हैं भाई इसके अंदर क्या इंग्रेडिएंट आता है। तो देखिए इसके अंदर आता है एजिथ्रोमाइसिन सौ एम जी में पर पाँच एम एल, यानी जब आप पाँच एम एल की डोज दोगे तो उसके अंदर हंड्रेड एम जी में एजिथ्रोमाइसिन आएगा। तो एजिथ्रोमाइसिन को समझेंगे। तो दोस्तों एजिथ्रोमाइसिन जो होता है एक एंटीबायोटिक होता है, लेकिन इसका जो यूज है ये सिर्फ बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए ही किया जाता है। देखिए बच्चे को कई बार देखा गया है कि वायरल भी होता है और फ्लू भी हो सकता है, जैसे कि नॉर्मल खांसी आना, कोल्ड प्रॉब्लम होना, कफ जमना। तो ये वायरल भी होता है, फ्लू भी होता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी होता है। तो ये सब कुछ देखना पड़ता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण अगर है तो ये एंटीबायोटिक मेडिसिन काम कर देगी, वरना ये काम नहीं करेगी, बच्चे को नहीं देनी चाहिए। वायरल है, फ्लू है, वहाँ एंटीबायोटिक दवा नहीं देनी चाहिए। तो ये सब कुछ डॉक्टर ही पहचानते हैं, आप अपने हिसाब से मत दीजिएगा। तो दोस्तों बैक्टीरियल इन्फेक्शन में काम करेगी ये एंटीबायोटिक। अब इसके यूज के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका जो पहला और सबसे ज़्यादा जो यूज होता है वो थ्रोट इन्फेक्शन में होता है, यानी गले का infection, tonsil problem, tonsillitis problem. बच्चे का गला खराब रहेगा, टॉन्सिल सूज जाएंगे, सूजन आ जाएगा बच्चे के, भारीपन होगा, दर्द होगा, कुछ खाएगा पिएगा तो दर्द होगा। तो उस थ्रोट इन्फेक्शन में ये सबसे अच्छा माने जाने वाला एंटीबायोटिक होता है एजिथ्रोमाइसिन।
जो कि बड़े लोगों में भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। वहाँ पर पाँच सौ एम जी और ढाई सौ एम जी दिया जाता है, ठीक है। तो थ्रोट इन्फेक्शन में बढ़िया काम करती है। ऐसे ही दोस्तों लंग्स का इन्फेक्शन, जैसे कि न्यूमोनिया बनना, लंग्स के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है बच्चे के, वो भी दोस्तों वायरल के कारण भी हो सकता है और बैक्टीरिया के कारण भी हो सकता है। तो वहाँ भी वहाँ पर भी जांच पड़ताल करके देखना पड़ता है कि ये जो इन्फेक्शन हुआ है ये कौन सा इन्फेक्शन है, वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा तो न्यूमोनिया की प्रॉब्लम में यानी लंग्स के इन्फेक्शन में दिया जाएगा। ऐसे ही दोस्तों कोई कान का इन्फेक्शन हो जाए, कोई आंखों का इन्फेक्शन हो जाए तो उस इन्फेक्शन में भी काम करती है। ऐसे ही दोस्तों अगर कफ जमा है, खांसी की प्रॉब्लम बच्चे को, बच्चे को बुखार आ रहा है, ठीक है, उस कंडीशन में भी इस दवा का यूज किया जा सकता है। ऐसे ही कोई स्किन इन्फेक्शन हो गया है तो स्किन स्पेशलिस्ट भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। हड्डी के अंदर इन्फेक्शन हो गया है, कोई ए, दांत के अंदर इन्फेक्शन हो गया है, या देखा गया है कि कई बार ये यूरिन इन्फेक्शन में भी दी जा सकती है। तो कई तरह के इन्फेक्शन होते हैं। कई बार दोस्तों कुछ गलत चीज़ खाने से बच्चे के पेट में आंत के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, जिसको हम कहते हैं गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन। तो उस कंडीशन में भी ये डॉक्टर चला सकते हैं। पेट के अंदर यानी आंत के अंदर होने वाले इन्फेक्शन में भी ये डॉक्टर दे सकते हैं। तो कहने का मतलब है बैक्टीरिया के कारण अगर इन्फेक्शन हो रहा है तो उस बैक्टीरिया को ये मार देता है, उनके प्रोटीन को ये बनने से रोक देता है, जिसके कारण वो मर जाते हैं। तो बैक्टीरिया इन्फेक्शन में काम करती है, अच्छा काम करती है। अब बात करते हैं भाई इसकी डोज क्या होती है। तो जैसा मैंने कहा वीडियो के शुरू में ही, हर बच्चे की डोज अलग अलग हो सकती है, प्रॉब्लम के हिसाब से हो सकती है। सबसे ज़रूरी चीज़, जो छोटे बच्चे होते हैं, बेबी होते हैं, चाइल्ड होते हैं, उनका बॉडी वेट लेना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि बॉडी वेट के हिसाब से ही मल्टीप्लाई करके डोज इसको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। तो डोज अलग अलग हो सकती है, दिन में एक बार भी हो सकती है, दिन में दो बार भी हो सकती है। तो डिपेंड करता है प्रॉब्लम और बच्चे के बॉडी वेट के ऊपर, एज के ऊपर। साइड इफेक्ट की बात करूँ तो देने के बाद हो सकता है कि थोड़ा बहुत बच्चा वोमिटिंग या नोजिया प्रॉब्लम हो जाए, बच्चे के नहीं उबा करने लगे या वोमिटिंग कर दे बच्चा, बच्चे के दस्त लग सकते हैं, पेट में दर्द हो सकता है, नींद आने में समस्या हो सकती है, लेकिन ये बहुत ही कम चांस में होते हैं, घबराने की बात नहीं है। ज़्यादा बच्चे की तकलीफ हो रही है तो डॉक्टर को बता दीजिएगा, वैसे ऐसा होता नहीं है। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था एजी सौ एम जी सिरप के बारे में। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।